नमस्कार दोस्तों BeeKeeping India YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम पोलिनेशन के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि हमने एक ट्रेनिंग सीरीज़ शुरू की हुई है, जिसमें आपको शुरू से आखिर तक मधुमक्खी पालन से संबंधित जितनी भी जानकारियाँ हैं, वो आपको उपलब्ध करवाई जाएँगी। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं, उनको आप आराम से, आसानी से देख सकें। दोस्तों, पोलिनेशन एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, जिसको अगर हम समझें तो समझ में आएगा हमें कि मधुमक्खियों का उसमें कितना ज़्यादा उपयोग है। दोस्तों, जितनी भी पूरे विश्व के अंदर प्रजातियाँ हैं पौधों की, वो इतनी ज़्यादा इसीलिए विकसित हो पाई क्योंकि मधुमक्खियों का बहुत बड़ा योगदान रहता है उसमें। साथियों, जैसे मनुष्य में पुरुष और स्त्री होते हैं, इसी प्रकार से पौधों के अंदर भी कुछ नर पौधे होते हैं, कुछ मादा पौधे होते हैं। तो पौधे क्योंकि एक जगह से दूसरे जगह पे नहीं जा सकते तो उनका जो क्रॉस पॉलिनेशन है वो नहीं हो पाता, जिसकी वजह से बहुत सारी जो प्रजातियाँ हैं नष्ट हो जाती अगर मधुमक्खियाँ नहीं होती। मधुमक्खियों के अलावा और भी बहुत सारे कीट होते हैं, ऐसे ऐसे पशु पक्ष, ऐसे पक्षी होते हैं जो कि पोलिनेशन में हेल्प करते हैं। लेकिन पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा अगर किसी का योगदान रहता है तो दोस्तों वो रहता है मधुमक्खियों का। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि अगर तीन से चार साल तक अगर मधुमक्खियों का अस्तित्व इस पृथ्वी से हटा दिया जाए तो पृथ्वी पे जितनी भी प्रजातियाँ हैं पौधों की, वो सारी की सारी लगभग नष्ट हो सकती हैं या बहुत कम बचेंगी। और इससे मनुष्य जाति को पूर्ण रूप से खतरा रहता है, क्योंकि जितनी भी पेड़ पौधे हैं वो हमारे जीवन का आधार होते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से आज हम एक सरसों के खेत में हैं, जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि मधुमक्खियां किस तरीके से पोलिनेशन करती हैं। पोलिनेशन का एक सबसे बड़ा लाभ ये रहता है कि इससे हमें फसल को बढ़ाने में भी मदद मिलती है और साथ में इससे हमें शहद भी मिलता है। तो पोलिनेशन क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि मधुमक्खी को एज ए फूड खाने के रूप में परागकण चाहिए होते हैं, पोलन चाहिए होता है, जो कि मधुमक्खियाँ तरह तरह के फूलों पे जा कर के इकट्ठा करती हैं। तो दोस्तों पूरे इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ से शहद निकलता है और पोलन निकलता है तो वो सरसों की खेती है। तो सरसों की खेती एक सबसे बड़ा शहद उत्पादन का एक साधन है पूरे इंडिया के अंदर।
जो कि सबसे ज़्यादा शहद उसी चीज़ से निकलता है। दोस्तों, इसके अलावा बहुत सारे के और फूल होते हैं, लेकिन आज हम सिर्फ सरसों के फूलों की बात करेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा धीरे धीरे कि आपको किस तरीके से समझ में आएगा कि मधुमक्खियाँ किस तरीके से पोलन इकट्ठा करती हैं। दोस्तों, मधुमक्खियों के चार पैर होते हैं, दो आगे दो पीछे, और बीच में एक पैरों जैसी स्थिति होती है जिसमें एक थैली बनी होती है दोनों तरफ, जिसमें वो धीरे धीरे अपना जो जिन जिन फूलों पे जाती हैं उसमें से परागकण इकट्ठा करती रहती हैं। तो जैसे ही उनकी थैली भर जाती है और जितना पर्याप्त मात्रा में नेक्टर वगैरह उन्होंने लेना होता है वो लेने के बाद फूलों को से उड़ करके अपने बी कॉलोनी में चली जाती हैं और वहाँ पे उस टोकरी को खाली करती हैं जिसमें उन्होंने पोलन को भरा हुआ था, और दोबारा से फिर वापस वो डब्बे से बाहर आती हैं, अपनी कॉलोनी से बाहर आती हैं डिब्बे को छोड़ करके, और फूलों के ऊपर जाती हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से लगभग पूरे दिन में अगर हम बात करें तो एक मधुमक्खी लगभग 2000 फूलों पे जा करके शहद इकट्ठा करती है और जहाँ पे पोलन होता है वहाँ पे पोलन इकट्ठा करती है। तो इस तरीके से देखोगे दोस्तों, पूरे मधुमक्खी का जो लाइफ पीरियड होता है उसमें एक दिन में 2000 फूलों पे अगर मधुमक्खी, एक मधुमक्खी जा रही है और एक मधुमक्खी के अंदर अगर लाखों मधुमक्खियां हैं या हज़ारों मधुमक्खियां हैं तो कितने फूलों पे जा कर के वो क्रॉस पॉलिनेशन करती हैं। तो इस लिहाज से इसमें फसल भी ज़्यादा होती है और पेड़ पौधों को ग्रोथ करने में, बढ़ने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से पोलिनेशन होता है वीडियो के ज़रिए, जिसमें आप सब अलग अलग फूलों पे जाती हुई मधुमक्खियों के बारे में आप देख पाओगे कि किस तरीके से पोलन इकट्ठा करती है। दोस्तों, अभी मैं दिखाता हूँ आपको किस तरीके से इसमें पोलिनेशन होता है। ये देखो दोस्तों, ये मधुमक्खी एक फूल से दूसरे फूल पे गई, यहाँ से पोलन इकट्ठा किया और उड़ करके दूसरे फूल पे बैठती है। तो इस तरीके से जगह जगह पे लगभग एक दिन में लगभग 2000 फूलों पे जाती है और वहाँ से शहद इकट्ठा करती है और नेक्टर इकट्ठा करती है।
तो दोस्तों, पोलन एक बहुत बढ़िया ताकतवर भोजन माना जाता है मधुमक्खियों के लिए और एक्स्ट्रा जो पोलन इकट्ठा करते हैं बी कीपर्स, उनको खाने के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके अलावा उनका मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी होती है उसमें, बहुत तरह की दवाइयों में भी इसका इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों, इस तरीके से हम मधुमक्खी पालन के साथ जुड़ करके एक शानदार प्रकृति का भी नज़ारा लेते हैं, जिसमें जगह जगह पे मधुमक्खी पालक जो प्राकृतिक वातावरण में घूमते हैं, वहाँ पे ताज़ी हवा, ताज़ा मौसम और इस तरह की सभी चीज़ों का आनंद लेते हैं। आप सब देखोगे पूरा जंगल एरिया है, खेती है यहाँ पे। आप देखोगे इसमें सरसों के फूल लगे हुए हैं चारों तरफ। तो इस तरीके से दोस्तों सरसों की जो खेती है वो पूरे इंडिया में होती है और लगभग सभी एरियाज़ में पाई जाती है। और ये आप देखोगे देसी मधुमक्खी है, इंडियन मधुमक्खी, क्योंकि यहाँ पे इंडियन मधुमक्खियाँ भी रहती हैं और पालतू मधुमक्खियाँ जो कि एपिस मेलीफेरा है, जिसके बारे में हमने पूरी ट्रेनिंग सीरीज चालू की हुई है। दोस्तों, और दिखाता हूँ मैं आपको कि ये एपिस मेलीफेरा मधुमक्खी है जो कि पोलन इकट्ठा कर रही है। तो दोस्तों, इस प्रकार से पूरे एरिया के अंदर ये घूमती हैं और अपना पोलन इकट्ठा करती हैं और शहद इकट्ठा करती हैं, नेक्टर इकट्ठा करती हैं, जिससे कि आपको शहद मिलता है। और मधुमक्खियाँ बहुत मेहनत से इसको इकट्ठा करती हैं और मधुमक्खी पालक भी बहुत कड़ी मेहनत करते हैं थोड़ा भी शहद उत्पादन करने के लिए। तो दोस्तों, इसलिए इस काम को छोटा नहीं समझना चाहिए। अगर आप शहद खा रहे हो तो उसमें बहुत सारे लोगों का मेहनत है, मधुमक्खियों की मेहनत है। एक किलो शहद निकालने के लिए बहुत बड़ा एक स्ट्रगल और मेहनत करनी पड़ती है। तो इसलिए मधुमक्खी पालकों का सम्मान करना चाहिए और जो लोग मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत ही शानदार और एंटरटेनिंग और प्रकृति के साथ जीने का अच्छा मौका मिलता है और साथ में अपना धन उत्पादन भी कर सकते हैं। शहद बेच करके बहुत बड़ा इनकम कमाई जा सकती है और धीरे-धीरे और लोगों को इसमें शामिल करके आप अपना व्यवसाय को और बड़ा कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया सब्सक्राइब कर लें ताकि हम नए-नए वीडियो बना करके आप तक पहुंचा सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.